चलो भाई देखो, लास्ट क्लास में हम लोगों ने करा था ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को स्टार्ट, और मैंने बताया था आपको कि ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जो मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करने में क्या करता है, हेल्प करता है। और मटेरियल कौन कौन से ट्रांसपोर्ट होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, और वेस्ट मटेरियल होता है, ठीक है, और रेस्पिरेटरी गैसेस होती है, इन सब का ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो इसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो है हम लोगों को मेन किसकी रिक्वायरमेंट होती है, ब्लड की। किसकी रिक्वायरमेंट होती है, ब्लड। मतलब ब्लड एक मीडियम होता है जिसके थ्रू इन सब चीजों का ट्रांसपोर्टेशन होता है। और ब्लड किसके अंदर फ्लो करता है, ब्लड वेसल्स के अंदर। तो हम लोगों ने कल ब्लड और ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ा था। इसके अलावा ये सब काम करने के लिए एक पंप की रिक्वायरमेंट होती है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, हार्ट बोलते हैं। तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है ह्यूमन हार्ट। ठीक है जी। तो ये जो ह्यूमन हार्ट होता है इसको चार पार्ट्स में डिवाइड करा है, जिसको चार चैम्बर्स भी बोला जाता है। देखो, एक ये रहा, दूसरा, तीसरा और चौथा, चार चैम्बर्स है, ठीक है। ऊपर वाले दो चैम्बर को एट्रियम बोलते हैं और नीचे वालों को वेंट्रिकल बोलते हैं। ऊपर वाले एट्रियम को ऑरिकल के नाम से भी जाना जाता है। ऊपर वाले एट्रियम को किसके नाम से जाना जाता है, ऑरिकल, ऑरिकल, ठीक है। देखो, left atrium, right atrium, left ventricle, right ventricle, ठीक है, समझ में आया। अब ध्यान से देखना, जो लेफ्ट वाला रीजन है और जो राइट वाला रीजन है, इसको एक वॉल के थ्रू सेपरेट करा गया है। इस वॉल का नाम होता है सेप्टम। लेफ्ट वाले रीजन को राइट वाले रीजन से एक वॉल के थ्रू सेपरेट करा जाता है, उस वॉल को क्या बोलते हैं हम लोग, सेप्टम बोलते हैं। Septum separate the left region from right, मतलब लेफ्ट से राइट को सेपरेट करने का कौन काम करता है, सेप्टम। अच्छा, एट्रियम को वेंट्रिकल से सेपरेट करेंगे हमारे वेल्व्स। एट्रियम को वेंट्रिकल से सेपरेट कौन करेंगे, वेल्व्स करेंगे। अब इन वेल्व्स का अलग अलग नाम है, ठीक है। राइट एट्रियम को राइट वेंट्रिकल से सेपरेट करेगा ट्राइकस्पिड वेल्व। राइट एट्रियम को राइट वेंट्रिकल से सेपरेट करेगा कौन, ट्राइकस्पिड वेल्व। और लेफ्ट एट्रियम को लेफ्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करेगा मिट्रल वेल्व। लेफ्ट एट्रियम को लेफ्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करेगा मिट्रल वेल्व। फिर से समझो, पूरे लेफ्ट चैम्बर को पूरे राइट चैम्बर से सेपरेट करता है सेप्टम। पूरे लेफ्ट चैम्बर को पूरे राइट चैम्बर से सेपरेट करता है सेप्टम। लेफ्ट एट्रियम को लेफ्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करता है ट्राइकस्पिड वेल्व। लेफ्ट एट्रियम को राइट एट्रियम को राइट वेंट्रिकल से सेपरेट करता है ट्राइकस्पिड वेल्व। और लेफ्ट एट्रियम को लेफ्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करता है मिट्रल वेल्व, ठीक है। अच्छा, वेल्व का क्या काम होता है? वेल्व का काम होता है prevent back flow of blood. Valve prevent the back flow of blood, मतलब ब्लड के बैक फ्लो को वो प्रिवेंट करते हैं। जब ब्लड राइट चैम्बर में पूरा भर जाता है।
जब ब्लड राइट चैम्बर में पूरा भर जाता है तो ब्लड ट्राइकस्पिड वेल्व के ऊपर प्रेशर लगाता है और ट्राइकस्पिड वेल्व क्या होते हैं? ओपन होते हैं और ओपन होकर ब्लड एंटर करता है हमारे राइट वेंट्रिकल आया? जब ब्लड राइट एट्रियम में पूरा भर जाता है तो ट्राइकस्पिड वेल्व के ऊपर प्रेशर लगता है, ट्राइकस्पिड वेल्व ओपन होते हैं और ब्लड एंटर करता है हमारे कहाँ पे? राइट एट्रियम। ठीक है, ठीक है। अच्छा, जब ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में एंटर करेगा, जब पूरा ब्लड एंटर कर जाएगा तो राइट ये ट्राइकस्पिड वेल्व क्लोज हो जाएगा और जैसे ही क्लोज हो गया तो बैक फ्लो प्रिवेंट हो जाएगा, मतलब पीछे वापस नहीं जा सकता ब्लड। तो कहाँ जाएगा? वो जाएगा पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। वो कहाँ पे जाएगा? पल्मोनरी। कब जाएगा? जब ये पूरा फिल हो जाएगा कंप्लीट। ठीक है, जब राइट वेंट्रिकल कंप्लीटली फिल हो जाएगा तब वो प्रेशर लगाएगा पल्मोनरी वेल्व के ऊपर। तब वो किसके ऊपर प्रेशर लगाएगा? पल्मोनरी वेल्व के ऊपर। और पल्मोनरी वेल्व ओपन हो जाएंगे तो ब्लड एंटर करेगा हमारे पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। और पल्मोनरी आर्टरी कनेक्ट होती है किससे? लंग्स से। Pulmonary artery is connected to lungs. आया समझ में? अब इधर आ जाओ। जब लेफ्ट एट्रियम में पूरा ब्लड भर जाएगा, ठीक है, तब प्रेशर लगेगा मिट्रल वेल्व के ऊपर। जब लेफ्ट एट्रियम में पूरा ब्लड भर जाएगा तो प्रेशर लगेगा किसके ऊपर? मिट्रल वेल्व। अब यहां से एंटर करेगा लेफ्ट वेंट्रिकल में। जब लेफ्ट वेंट्रिकल में एंटर कर गया ब्लड तो मिट्रल वेल्व क्लोज हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा तो बैक फ्लो प्रिवेंट हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब जब यहाँ पे पूरा चैम्बर भर जाएगा ये, तब ये प्रेशर लगाएगा एओर्टिक वेल्व के ऊपर। ठीक है, एओर्टिक वेल्व के ऊपर। एओर्टिक वेल्व के ऊपर प्रेशर लगाएगा तो ये एओर्टा के अंदर में क्या करेगा? एंटर करेगा। एओर्टा जो होता है बेटा, ये लार्जेस्ट आर्टरी होती है। ठीक है, एओर्टा जो होता है वो क्या होता है? लार्जेस्ट आर्टरी। ये फर्दर डिवाइड होती है टू फॉर्म आर्टरीज। ठीक है, ये एओर्टा जो होता है वो फर्दर डिवाइड होता है क्या करने के लिए? आर्टरीज बनाने के। यहां तक समझ में आया? चारों चैम्बर समझ में आ गए, चारों वेल्व समझ में आ गए, और ये सेप्टम समझ में आ गया। ठीक है, जो हमारा हार्ट होता है एक स्पेशल टाइप की मसल से बना होता है जिसको क्या बोलते हैं? कार्डियक मसल्स बोलते हैं। अब कार्डियक मसल, कार्डियक मसल, ठीक है, rhythmic contraction and relaxation show करते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? Rhythmic contraction and relaxation. Rhythmic contraction and relaxation का मतलब ये होता है कि फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर कॉन्ट्रैक्ट और फिक्स्ड इंटरवल टाइम के अंदर वो क्या होंगे? रिलैक्स होंगे। ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? हार्ट बीट बोलते हैं। जिसको क्या बोलते हैं? हार्ट बीट। देखो, जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इसको बोलते हैं systole, systolic phase. Phase of contraction is called systolic phase and phase of relaxation is called diastolic phase.
ठीक है? Phase of relaxation is called diastolic phase. पूरी हार्ट बीट जो होती है वो 0.8 सेकंड की होती है। पूरी हार्ट बीट जो होती है वो 0.8 सेकंड की होती है, उसमें 0.5 सेकंड होता है डायस्टोलिक फ़ेज़ और 0.3 सेकंड होता है सिस्टोलिक फ़ेज़। मतलब एक हार्ट बीट में सिर्फ़ 0.3 सेकंड तक ही हमारा काम, जो हार्ट जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट मतलब काम करता है, बाकी रिलैक्स फ़ेज़ पे होता है 0.5 सेकंड के लिए। और ये काम जो होता है वो बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ में होना चाहिए। अगर ये काम एक्यूरेसी के साथ में नहीं होगा तो फिर खत्म, क्योंकि सब जगह पर ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाएगी, ऑक्सीजन भी नहीं पहुँच पाएगी और भी बहुत सारे मटेरियल की जिनको रिक्वायरमेंट है, जैसे न्यूट्रिएंट्स हो गए, हार्मोन्स हो गए, ठीक है, वेस्ट मटेरियल हो गया, वो क्या नहीं हो पाएँगे अपनी पोजीशन तक, मतलब अपनी जहाँ पर उनको जाना है वहाँ पर पहुँच नहीं पाएँगे, जिसकी वजह से पूरा बॉडी का सिस्टम क्या हो जाएगा, हैंग हो जाएगा। और बॉडी का सिस्टम हैंग हो गया तो तुम भी हैंग हो जाओगे। <laughs> ठीक है, समझ में आया? तो एक बार फिर से समझते हैं। ये स्ट्रक्चर है ह्यूमन हार्ट का। ह्यूमन हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल। एट्रियम को ऑरिकल के नाम से भी जाना जाता है। राइट एट्रियम को राइट वेंट्रिकल से सेपरेट करता है ट्राइकस्पिड वेल्व। लेफ़्ट एट्रियम को लेफ़्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करता है मिट्रल वेल्व, ठीक है। और क्या कहते हैं, जब ब्लड इसके अंदर फिल हो जाता है राइट एट्रियम के अंदर, तो ट्राइकस्पिड वेल्व ओपन होते हैं और वो राइट वेंट्रिकल के अंदर एंटर करता है। जब राइट वेंट्रिकल के अंदर एंटर करता है तो ये ट्राइकस्पिड वेल्व क्या हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं, ठीक है, ताकि बैक फ्लो ऑफ़ ब्लड को क्या करा जाए, प्रिवेंट करा जा सके। और फिर हमारी एंट्री होती है किसके अंदर में, पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। पल्मोनरी आर्टरी जो होती है वो ब्लड को लेके जाती है कहाँ तक, लंग्स तक लेके जाती है। लंग्स तक लेके जाने के बाद क्या होता है उसका भी पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। लंग्स से आते हैं, लंग्स से आता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कहाँ पे, लेफ़्ट एट्रियम में। लेफ़्ट एट्रियम में जब प्रेशर पड़ता है तो फिर वो क्या करता है, मिट्रल वेल्व को ओपन करता है, और मिट्रल वेल्व जैसे ही ओपन होता है तो हमारा ब्लड जो होता है वो कहाँ पे आता है, लेफ़्ट वेंट्रिकल में आता है। लेफ़्ट वेंट्रिकल में जब ब्लड भर जाता है तो वो प्रेशर लगाते हैं एओर्टिक वेल्व के ऊपर, जिससे कि फिर एओर्टा के अंदर एंट्री होती है ब्लड की, और फिर वो आर्टरीज के through different organ of the body तक ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। वहाँ से फिर वो कैपिलरीज के थ्रू सेल्स तक भी पहुँचा दिया जाता है। समझ में आया? इसके अलावा देखो आ, ये नहीं देखा हम लोगों ने, ये है सुपीरियर वेना कावा, है ना, और नीचे से आएगा inferior vena cava, superior vena cava और इंफीरियर वेना कावा का काम होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को डिफरेंट ऑर्गन से हार्ट तक लेके आने का। वेना कावा का काम क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को different organ of the body से हार्ट तक लेके आने तक, ठीक है। और यहाँ पर होती है पल्मोनरी वेन, ये क्या होती है, पल्मोनरी वेन, ठीक है। पल्मोनरी वेन क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आती है लंग्स से हार्ट के अंदर। तो अब एक चीज को ध्यान से देखना, फोर चैम्बर हार्ट होने का फायदा ये होता है कि ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट रहते हैं।
फोर चैम्बर्ड हार्ट होने का फ़ायदा ये होता है कि ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होते हैं? सेपरेट। जब ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट रहते हैं तो इजीली ऑक्सीजनेटेड ब्लड का एक स्पेसिफिक ऑर्गन तक ट्रांसपोर्टेशन होना मतलब आसान हो जाता है और रेट ऑफ़ रेस्पिरेशन जो होती है वो क्या होती है? बढ़ जाती है, ठीक है। इसलिए ये एडवांस फीचर है हम लोगों का कि हमारे पास फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है और फोर चैम्बर्ड हार्ट होने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है वो डीऑक्सीजनेटेड से क्या होता है? सेपरेट होता है। अब ध्यान से समझना, जो हमारा राइट चैम्बर है, <coughs> राइट वाला जो पोर्शन है, वहाँ पर हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहेगा, कभी भी ऑक्सीजनेटेड नहीं आएगा। Right chamber of our heart always receives deoxygenated blood. हमारे हार्ट का जो राइट चैम्बर होता है वो हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ही रिसीव करता है, ठीक है। और left chamber of our heart always receives oxygenated blood. हमारे हार्ट का लेफ़्ट चैम्बर जो होता है वो हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ही क्या करता है? रिसीव करता है। आगे समझ में? Superior vena cava, inferior vena cava का काम देखो, superior vena cava upper body part से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आएगा और inferior vena cava lower body part से क्या करेगा? हाँ। और यहाँ पर जो पेस मेकर्स होते हैं बेटा ये, ठीक है, ये क्या होते हैं? पेस मेकर्स होते हैं। और पेस मेकर्स का मतलब, पेस मेकर का काम होता है कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को क्रिएट करने का, ठीक है। इसको हम लोग हायर क्लास में पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ना होगा। पल्मोनरी वेन का कौन सा समझ में आया? पल्मोनरी वेन क्या करेगी? ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स से लेके आएगी हमारे हार्ट के लेफ़्ट चैम्बर तक, और left chamber always receive oxygenated blood and right chamber always receive deoxygenated blood. पूरा स्ट्रक्चर समझ में आ गया हार्ट का? किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो यार। चलो देखो, अब ध्यान से देखना, जब हम लोग रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था आप लोगों को कि ट्रांसपोर्टेशन होता है ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन होता है डिफरेंट सेल तक, ताकि ग्लूकोज के साथ ऑक्सीजन कंबाइन हो सके और प्रोडक्शन हो कार्बन डाइऑक्साइड। यही तो होता है, ठीक है। ऐसा कैसे हो पाता है, है ना? किस तरीके से ट्रांसपोर्टेशन होता है ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का, उसको समझते हैं हम लोग। देखो, हमारा जो ब्लड होता है बच्चों वो रेड इसलिए होता है क्योंकि उसके अंदर क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन पाया जाएगा। क्या पाया जाता है? ठीक है, हमारा जो ब्लड होता है वो रेड इसलिए होता है क्योंकि उसके अंदर क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन की अफिनिटी होती है ऑक्सीजन के साथ में, मतलब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर लेता है, मतलब जुड़ जाता है। एफिनिटी मतलब लगाव होता है, अटैचमेंट होता है। Haemoglobin can attach with oxygen, और एक हीमोग्लोबिन के साथ चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के होते हैं अटैच होते हैं। एक हीमोग्लोबिन के साथ कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल? चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल अटैच होते हैं। जब एक हीमोग्लोबिन के साथ चार ऑक्सीजन चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल अटैच होते हैं तो वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? Oxy haemoglobin, H B O.
ठीक है, समझ में आया? ठीक है। और हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ भी अटैच हो सकता है, ठीक है, तो H B C O two, ठीक है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। देखो हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ भी अटैच हो सकता है। ये वाले जो दो अटैचमेंट है ये टेम्परेरी है और ये वाला कैसा है, परमानेंट, ठीक है। जब हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ या ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है तो ये बॉन्ड जो होता है टेम्परेरी बॉन्ड होता है, और जब हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ कंबाइन होता है तो ये होता है परमानेंट बॉन्ड। और कार्बन मोनोऑक्साइड कब बनता है? जब अनबर्न्ड कार्बन होता है। अनबर्न्ड कार्बन मतलब कि कार्बन को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलती, ठीक है, जो काला धुआं होता है उसके अंदर क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। यदि हम काले धुएं का सेवन ज्यादा कर रहे हैं, मतलब हमारी बॉडी के अंदर ज्यादा धुआं आ जाता है, ठीक है, और हमारे हीमोग्लोबिन ने उस कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ बॉन्ड बना लिया, तो ये परमानेंट बॉन्ड होता है, और जितने हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ बॉन्ड बनाएंगे उतने हीमोग्लोबिन खत्म हो जाएंगे, उतने हीमोग्लोबिन क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। जितने हीमोग्लोबिन खत्म हो जाएंगे उतना ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन जो होगा वो कम हो जाएगा, और जितना ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन का ऑक्सीजन कम हो जाएगा उतना रेट ऑफ रेस्पिरेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। उतना रेट ऑफ रेस्पिरेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। रहने दे यार, अभी मत दे, क्लास के टाइम पर दे दे। उतना रेट ऑफ रेस्पिरेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और जितना रेट ऑफ रेस्पिरेशन कम हो जाएगा उतनी एनर्जी कम हो जाएगी, और एक टाइम ऐसा आएगा कि हम भी निकल लेंगे चार कंधों पे, ठीक है। अस्थमा में भी होता है ऐसा, ठीक है। आया समझ में? वो दबा देना बटन, हाँ। तो बस इसलिए कहा जाता है कि हम लोगों को मतलब धुएं के पास में ज्यादा नहीं रहना है, है ना? अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ कब कंबाइन होगा और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कब कंबाइन होगा। देखो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज्यादा होगा तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा, और partial pressure of carbon dioxide ज्यादा होगा तो हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जुड़ेगा। मतलब जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस ज्यादा होगी as compare to carbon dioxide तो ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा होगा, जब ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा होगा तो हीमोग्लोबिन अटैच करेगा अपने साथ, मतलब कंबाइन करेगा ऑक्सीजन के साथ। समझ में आया? जो कि होता है लंग्स के अंदर। लंग्स में क्या होता है, ऑक्सीजन को इनहेल कर रहे हैं हम लोग, तो partial pressure of oxygen lungs के अंदर क्या होता है, ज्यादा होता है। Partial pressure of oxygen lungs के अंदर क्या होता है, ज्यादा होता है, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ के ऑक्सीजन को पकड़ लेता है। समझ में आया? तो ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाएगा कहाँ पे, लंग्स में।
लेकिन अगर मैं बात करूँ हमारी सेल्स की, तो सेल्स के अंदर क्या होती है? प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन होती है। सेल्स के अंदर क्या होती है? प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन की प्रोसेस के दौरान ऑक्सीजन ऑक्सीजन ग्लूकोज के साथ कंबाइन करता है और प्रोडक्शन होता है CO2 का। सेल के अंदर partial pressure of carbon dioxide जो होता है वो ज्यादा होता है as compare to oxygen. Therefore haemoglobin leaves oxygen and combine with CO2 to form carboxy haemoglobin. आया समझ में? आया समझ में? हीमोग्लोबिन एक मीडियम है, मतलब एक सोर्स है जो पकड़ के रखेगा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को। वो एक मीडियम के अंदर फ्लो कर रहा है, वो मीडियम क्या है? ब्लड है। वो मीडियम क्या है? ब्लड। तो ब्लड के अंदर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो फ्लो होता है वो किसकी हेल्प से होता है? हीमोग्लोबिन के हेल्प से होता है। And haemoglobin is present in RBC, red blood cells. जो रेड ब्लड सेल्स होती है उसके अंदर क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। इसलिए कहा जाता है कि आरबीसी हेल्प्स इन, है ना, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस। जब कल हम लोगों ने कंपोनेंट ऑफ ब्लड के बारे में लिखा था तो हमने ब्लड कॉर्पसल्स, ब्लड सेल्स के बारे में पढ़ा था। वो देखा था तीन टाइप की ब्लड सेल्स होती हैं, ठीक है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। तो जो आरबीसी होती है वो रेड इसलिए होती है क्योंकि उसके अंदर प्रेजेंस होती है किसकी? हीमोग्लोबिन। किसका है? हैं अनुष? कोई बात नहीं, चलो देखो समझ में आया किस तरीके से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की ट्रांसपोर्ट होता है। तो लंग्स के अंदर ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा होता है तो वो ऑक्सीजन को पकड़ लेता है, ठीक है, और सेल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर ज्यादा होता है तो वो किसको पकड़ लेता है? कार्बन डाइऑक्साइड। और गलती से कार्बन मोनोऑक्साइड को पकड़ लेगा तो वो खत्म ही हो जाएगा, तो वो परमानेंट बॉन्ड हो जाएगा। समझ में आया? तो अब हम लोग पढ़ेंगे एक प्रोसेस को जिसको बोलते हैं डबल सर्कुलेशन, और बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको क्या बोलते हैं? अभी हम लोग थोड़ी देर में पढ़ेंगे कि डबल सर्कुलेशन क्यों बोलते हैं इसको। देखो जब तक आ, ये क्या है? लंग्स है, ये हमारा हार्ट है और ये हमारे बॉडी टिश्यू है, ठीक है जी, ठीक है। लंग्स से हार्ट को, ठीक है, कनेक्ट करा जाता है पल्मोनरी वेन के द्वारा। जो पल्मोनरी वेन होती है वो लंग्स से डीऑक्सीजनेटिव ऑक्सीजनेटिव ब्लड को लेके आती है लेफ्ट एट्रियम। आया समझ में? लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आती है पल्मोनरी वेन लेफ्ट एट्रियम, ठीक है, ठीक है। लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा के अंदर एंटर करेगा और फिर एंटर कर देगा वो आर्टरी में, और आर्टरी से सब जगह चला जाएगा वो बॉडी टिश्यू। तो समझ में आया? बॉडी टिश्यू में क्या हुआ? बॉडी टिश्यू में ग्लूकोज बाबा वेट कर रहे हैं, है ना, कह रहे हैं तू आ तो सही, और जैसे ही आ जाएगा वैसे ही हो जाएगा।
ठीक है, ठीक है, जैसे आ जाएगा वैसे ही हो जाएगा, along with release of energy, this is called respiration. तो जब बॉडी टिश्यू में, बॉडी सेल्स के अंदर में हमारा ऑक्सीजन पहुँचा, ऑक्सीजन ब्लड पहुँचा, तो क्योंकि partial pressure of carbon dioxide ज्यादा है तो हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड को पकड़ेगा और ऑक्सीजन को छोड़ेगा, और ऑक्सीजन को छोड़ेगा, ऑक्सीजन ग्लूकोज के साथ कंबाइन होगा, और जब ऑक्सीजन ग्लूकोज के साथ कंबाइन होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और वाटर बनेगा। अब वो कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बोलते हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा हमारे वेन्स के अंदर। किसके अंदर आएगा? ये वेन्स, ये छोटी छोटी दिखाई दे रही है ना आपको, ये ये सब वेन्स मिलकर क्या बनाती है, वेना कावा। ठीक है, now vena cava enters into right atrium. अब वेना कावा से जो ब्लड होता है हमारा वो कहाँ पे एंटर करता है, राइट एट्रियम में। वेना कावा से कौन से वाला ब्लड एंटर कर रहा है, deoxygenated blood. Deoxygenated blood vena cava से एंटर करता है हमारे इसके अंदर राइट एट्रियम। राइट एट्रियम से कहाँ पे जाएगा वो, राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल से किसमें आ जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। और पल्मोनरी आर्टरी में के अंदर आने के बाद वो कहाँ पे जाएगा, हमारे लंग्स में जाएगा। फिर कहाँ पे जाएगा, वो हमारे लंग्स में जाएगा। अब जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में चला गया, क्योंकि लंग्स के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कम है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन, इसलिए हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को पकड़ लेगा और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देगा। जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को पकड़ लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देगा, तो वो बन जाएगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड। और ये साइकिल फिर कंटिन्यू करेगी। ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम में आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, एओर्टा के through different body cell artery के अंदर एंटर करेगा, डिफरेंट बॉडी सेल्स के अंदर वो पहुँच जाएगा। फिर से ग्लूकोज बने, मतलब कंबाइन करेगा, रेस्पिरेशन होगी, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, deoxygenated blood pulmonary vena cava के थ्रू एंटर करेगा हमारे राइट चैम्बर में। अब देखो ध्यान से, एक बार तो ब्लड ने एंट्री करी यहाँ से, ठीक है, और एक बार ब्लड एंट्री कर रहा है इधर से, ठीक है। तो ब्लड कितनी बार एंटर कर रहा है हमारे हार्ट के अंदर, दो बार, इसलिए इस प्रोसेस को बोलते हैं डबल सर्कुलेशन। इसलिए इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग, डबल सर्कुलेशन। डबल सर्कुलेशन समझ में आया? सारा खेल पार्शियल प्रेशर का है। Partial pressure of oxygen lungs के अंदर ज्यादा होता है, तो इसलिए लंग्स के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देता है हीमोग्लोबिन, और ऑक्सीजन को पकड़ के कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड बन जाएगा, और वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारे कहाँ पे एंटर करेगा, हार्ट के अंदर एंटर करेगा, हार्ट से वो पंप कर दिया जाएगा डिफरेंट ऑर्गन तक, और फिर डिफरेंट ऑर्गन में रेस्पिरेशन की प्रोसेस होगी, कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन होगी। कार्बन डाइऑक्साइड मतलब अब बन जाएगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कैसे बनेगा, क्योंकि हमारे बॉडी सेल्स के अंदर में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर जो होता है वो ज्यादा होता है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन, और फिर वो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा और वो एंटर कर जाएगा वेन, वेन्स में, वेन से वेना कावा, वेना कावा से हमारे कहाँ पे, लेफ्ट चैम्बर में, राइट चैम्बर में, ठीक है। और एक बात नोट रखने की, right chamber always receive deoxygenated blood and left chamber always receive oxygenated blood. This was all about transportation system. अच्छा, एक चीज और रह गई है इसमें, लिम्फ, ठीक है। तो देखो ब्लड वेसल में ना, ब्लड वेसल में छोटे छोटे पोर्स होते हैं। ब्लड वेसल में क्या होते हैं? छोटे छोटे पोर्स। उन छोटे छोटे पोर में से, ठीक है, प्रोटीन, मिनरल्स, है ना, और कुछ ब्लड कॉर्पसल्स बाहर निकलते हैं और टिश्यू मतलब सेल के बीच में इकट्ठा हो जाते हैं। सेल के बीच में क्या होते हैं? इकट्ठा। इंटरसेल्यूलर स्पेस के बीच में क्या हो जाते हैं? इकट्ठा हो जाते हैं। और इन्हीं मतलब इसी फ्लूइड को क्या बोलते हैं हम लोग? लिम्फ बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? लिम्फ। आया समझ में? देखो ब्लड वेसल में पोर्स होते हैं, उसमें से निकलते हैं छोटे छोटे से प्रोटीन, है ना, और कुछ फ्लूइड निकलता है और प्लाज्मा भी निकलता है। तो ये एक स्पेशल टाइप का फ्लूइड बनाते हैं जिसको क्या बोलते हैं हम लोग? लिम्फ बोलते हैं। और ये लिम्फ जो होते हैं, ठीक है, जाके एंट्री करते हैं एक वेसल के अंदर, जिस जिस वेसल को क्या बोलते हैं हम लोग? लिम्फेटिक वेसल बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? लिम्फेटिक वेसल। लिम्फेटिक वेसल का काम ये होता है, अगर ब्लड वेसल से ज्यादा माल मटेरियल आ गया, ब्लड वेसल से ज्यादा माल मटेरियल आ गया, तो वो वापस से ब्लड वेसल में ट्रांसपोर्ट कर देते हो। मतलब lymphatic vessel are connected to blood vessel. इसके अलावा जो डाइजेस्टेड फैट होता है, digested fat is transported with the help of lymphatic vessel. जो लिम्फेटिक वेसल होती है, जो लिम्फ होता है, वो डाइजेस्टेड फैट के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है, ठीक है। Lymph helps in transportation of digested fat. समझ में आया? ठीक है। एक चीज और बतानी थी, एक डिवाइस होती है स्फिग्मोमैनोमीटर। स्फिग्मोमैनोमीटर वो ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए यूज करी जाती है। ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए यूज करी जाती है। एक नॉर्मल पर्सन का जो ब्लड प्रेशर होता है 120 twenty by eighty millimetre of Hg ये होता है, ठीक है। ये वाला प्रेशर जो होता है ये सिस्टोलिक प्रेशर है, और ये वाला जो प्रेशर है वो डायस्टोलिक प्रेशर है। अब सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर का मतलब, जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो प्रेशर ज्यादा होगा, प्रेशर ज्यादा होगा, ठीक है। और जब हार्ट रिलैक्स करेगा तो प्रेशर कम होगा। तो सिस्टोलिक प्रेशर जो होता है 120 मिलीमीटर ऑफ एचजी होता है, और जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है वो 80 मिलीमीटर ऑफ एचजी। तो यहाँ आप लोगों का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम खत्म हुआ। अगर किसी को डाउट है तो कुछ पूछ लो, फिर नोट कर लो।